पीपु सुल्टान शहीद रामतुल्ला अलेकू देश गिरोही बताकर देश का घद्दार बताकर जो साबित करना चाह रहे हैं वो देश का घद्दार है वतन परस्ति क्या सिखाएंगे वतन के सवधागर आज वो वतन को बचाने की कोशिश कर रहे हैं जो वतन को बेच रहे हैं जिन्होंने सारी जिन्दगी इतिहास को मिटाना होगा तो बीएस यडियोरप्पा की हुकुमत को जितने मंदिरों को बनाया है उन तमाम मंदिरों को ढ़ाना पड़ेगा अगर बीएस यडियोरप्पा की हुकुमत टिपु सुल्तान के इतिहास को किताबों से निकालना चाहती है तो उन तमाम हिस्ट्री को टिपु सुल्तान शहिदरा मुतुलाले के मिटाना होगा अलपसंक्या इतरना पुलिता आइदरों अधरनलुकोड बारूर बड़ोरी दार्यांत तिविकोंडू हजर टिपु सुल्तान रोरू मंगलोरू, उडुपी, कारवारा, मरडेश्वारा इन्ताकडे इरुवन्ता बड़ाप्राम महनरिगे माशासन वहां तिंगु तिंगु संभ्लकोडता इदरू अधे ब्रामनर युवत्ता कारथीक मासदल्ले हजर टिपु सुल्तानर वर इसरली सलाम पूजे ननना माड़ता इदर्ले इदना नोड़ बेक्को इतिहासकार यार टिपू सुल्टांत वरहो उरुध्वाव माड़त आइदर इन्ता देवस्तानकोल के ओग अलेन पूझारिवुण बेटी माडली युरू टिपू सुल्टांत वरहो इतिहास वन्न वुटा माडलीके नोड़त आइदर अल्ला इजनगोड गोकरने शुरक्टि ओग यालिन पूजारी उड़न बेटी माडली नंजन गुडिन देवस्तान कोई यालिन पूजारी उड़न बेटी माडली आगा टिप्पु सुल्थानर आवर निजवाद अंत इतिहासवन न वर हेड़तर यारे खेलवे खेलव कुतंत्रिगळु चेट्डी वाला गड़ु सुल्डु इतिहासवन न सुरुष्टी माडी आवर इतिहासवन न मरेमाचलिक पोदरे हजरत पिप्पु सुल्थान दोवरों और बिज़ा इस थीचान दोवरों पिकदिर वांत यी भूमी के विततन था बीजा और बेडेतन तर आर बीज़ा मत यी भूमी मेले लो क्ष़े पड़ द थक जिए अप ये कोगा न ये हाँ सामी जी कोगा ने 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 सर आप येको मुकमी दो होगा नी हाँ होगा अचलोका हम चातलो क्ऊ पाइब एड़ हाथ हम च हम आक क्षण। मता हम आट हम थो एक सिंग एक सिंग बाद कर दो जर अब मिछे मुबाल में लें लेंग विछे मैंच कि एपिछ़ मिफ बाज आजा पर गुड़ा आरफाद प्रियाद आखिब ओके ये के किसे जो मुहम्मद अरबार्ट आयान आनम टकले आनम टकले या आनम टकले आरफा आराफ आःड़ आःड़ आपनार आपनार आफनार इसे जार आपनार आरफाद ऐन्यासाप के हथ से अर्भिया अले जनाब जाहिर साहिब हो अधाब तमाम विवर्स को जिश्ट इदे मिलाद नभी की तमाम साध मुबरक हो जैसा कि आप तमाम कमालों में इदे मिलाद नभी के दिन महसुर एक तारिख दिन मजाता है यहां पर हर Laurie में अपने-अपने तोर पर जूलूस नकाला जाते हैं और इवर्जलास में मनतब करते हैं और जहां बात इजलास की हो तो हमें जहां पर भी हदाति पुलाज चाहिब के नाम से मनसुब किया गया है एक बद्रसा है जिसे दोरल aquesta हंधा तारिफ पुष्यों सम ब्रादर रहनुमाओं को जैसे कि आप देख से थे हैं में परे पीचे स्वामी जी भी हैं और दिगर खुलफ़ा भी हैं और दिगर मखतली पंजिमानों के लिपरान भी हैं यहां के सरपस तेहला हैं खौजा अलीम अजीम अलीशाद चिस्ती उनकी फिकर है कि तमाम को एक ले अलाद नभी है और ट्रीपो स्क्तान के दालग से एक मुबारक इजास का मनखत गया है इसी की सलसले में अब भी बात कर रहा हूं यहां के मौजिज मेमान हजरत मौलाना खाली जीलानी के सर्मरोसी स्लाम अलेकुम रहमतुल्ही वबरकातों किसी फखीर का दस्ते दुआ चलाता है किसी फखीर का दस्ते दुआ चलाता है हुपूमते खुद नहीं चलती खुदा चलाता है ये मेरा वो मेरा सब मेरा कभी तूने सूचा कि ये दुकान दूसरा चलाता है जहां तक ये इद मिलाद النभी की बात है हम यहां हर साल सुफे बासफा हजरत खवाजा, अजीम अलीशा, चिश्टी, मदजिल्लव लाली और हमारे स्री स्री बस्वा लिंगा, मूर्ती स्वामी जी की दावत पर तूँ तश्रीफ लाते ही हजरत सरकार सेदना मुमिन बादशा खादरी गी अलवगदादी रहमतल्लाहिय अले, जिनका मसकन केसर मुरु शरीफ, सानिय वगदाद है वहां से यहां के तश्रीफ लाते हैं, अलहम्दुल्लाह आज के हालात, जो कल ही फैसला हुआ है, बावरी मस्जिद के तालिक से, बात ये है कि हमारा एमान है, हम तगदीर पर एमान लाते हैं, हमारा हर मुसल्मान का एमान, आमन तु बिल्लाही वंलाइकतिही वार्सूल ही वल्यौम लाप्री वल्खडरी खहरी वा शर्र्री ही खैर भी जो हता है, ऐल्ल्लाह की जानिब से होता है, हमारे ह Rights-Themun में व्यत्ति के राया हूँ या शर्र्ग बन के आया हो है निचया है, मिघ्ज़ जानिब आल्लाह के इतना कहना है कि हमें हर रहालत में अमंग बनाए रखना है शांती बनाए रखना है दूसरी खौमों से उलजना नहीं है हमारे आने वाली नसल को दूसरी खौमों का शिकार नहीं बनाना है उलज कर अलहम्दुलिल्ला हिंदुस्तान में भैचारगी रही अमंग रही हिंदु म हिंदुस्तान को बनाना चाहते हैं कुछ नासूर कीड़े जो हैं हिंदुस्तान की शांती में हिंदुस्तान के अमन में आग लगाकर हिंदुस्तान को ठुकड़े बनाना चाहते हैं लेकिन हमारा मकसद ही यह है कि गन्या कुमारी से कश्मीर तक अखंड भारत हिंदुस्तान ह मारा महान रहे शान्ती रहे, अमन रहे, हमारी अवलाद यहां पर अमन शान्ती के साथ जिन्दगे गिसाएered यही हमारा मुझसद है, मॉलाए काइनात, अमिर ल्मूमिन, इन ली कर्मलाव वजहों अगर इन ली की दोर खिलाफ्त में किसी ये एक फर्द की भी जान जाती है तो अली ये समझता है कि सारे इंसानों की जान चाहिए हमें जानों की हिफाज़त करना है मस्जिद मंदिर स्वामी जी फर्मा रहे थे काबे पर भी जाकर कबूतर बैट जाता है मंदिर पर भी बैट जाता है मदینे पर, चर्च पर, हर जगा जा कर बैट जाता है, मशुरफ न मख्लूख ही, कबूदतरों से भी बड़ा मकाम है, फरिश्टों से भी बड़ा मकाम है, इकबाल फर्माते हैं, फरिश्चों से अफ़जल है, एनसा बनना, लेकिन उसमें लगती है, महनत ज्यादा, लेकिन हम انسان ہیں اللہ کے بعد اگر کسی کا مقام اور مرتبہ ہے تو انسان کا ہے ہم یہ مسجدوں کے پیچھے مندروں کے پیچھے اپنے آپ کو کیوں مٹائیں یہ مندر ہمارے لیے ہے مسجد ہمارے لیے ہے ہمارے دل کو اللہ تعالیٰ کا عرش بنانا ہے اللہ کے رسول فرماتے ہیں خلوب المومنین عرش اللہ تعالیٰ مومن کا جو قلب ہوتا ہے وہ اللہ کا عرش ہوتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت میں اس کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے اتنا ہمیں سرشار ہو جانا ہے کہ ہمارا خل بھی عرش بن جائے اور ہمارا ملک جو ہے ہندوستان رسول اللہ کو پیارا تھا غوث پاک اپنے فرزند سے ارشاد فرماتے ہیں بیٹا ہندوستان جو ہے امن و سلامتی کا مقام ہے میرے جد امجد اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ مجھے ہندوستان سے امن و محبت کی ہوائیں آتی تو اتنا اچھا ملک ہے حضرت تاج الدین عبد الرزاق خادری رحمت اللہ تعالیٰ علیکم نصیحت فرماتے ہیں حضور غوث پاک بیٹا ہو سکے تو ہندوستان کو جاؤ اتنا بہترین مقام جہاں باوہ آدم کا نزول ہوا ایسے بہترین ملک کو ہمیں ٹھکڑے بننے نہیں دینا ہے پاس سیاست دان کچھ بھی اپنی سیاست کر لے میں بسوڑنا کی ور سے خواجہ غریب النواز کا ایک نمائن داون کر حضرت بندہ نواز کا ایک نمائن داون کر یہاں جتنے اولیاء صوفیاء اکرام ہیں ان کا میں نمائن داون کر بس فاجہ عظیم علی شاہ چشتے اور سامی جی کو میں ساتھ لے کر یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارا ہندوستان مہان رہے مہان رہے یہاں کا ہر انسان ہندوستان کا نام کمانے لگے اور اپنے دل کو نبی کی محبت کا مدینہ بنا لے یہ ایک دوسرے کے ساتھ یہ ایک دوسرے کے ساتھ محبت سے پیش آئے مسجد ہزاروں بن جائیں گی دیکھ سارے القرآن میں اللہ تعالی ارشاد فرماتا ہے ساری زمین مسلمانوں کے لئے مسجد کی مسجد کا مقام رکھتی ہے جہاں مومن سجدہ کرتا ہے وہی اس کی مسجد تو ہمیں لڑنا نہیں ہے زمین کے چھوٹے سے ٹکڑے پر اس لئے کہ ساری کائنات نبی کے صدقے میں بنی ساری کائنات مسلمان کے لئے مسجد شکریہ ساری زمین ساری زمین ساری زمین ساری زمین आलम इसलाम को जशने मिला दो नभी मुबार्क हो और साथ में हज़र्टिकु सुल्टान शहीद रहमत अले के हमें विलादत भी मुबार्क हो और साथ में जो है कर्का बड़ी बर्सों से जो है एक मश्चित का पहिसला था इससे अवल भी जो है मैं एक बात कहह रहा था कि पॉर्ट का पहिसला जो भी आए हम यहिं मन्सुर है लिए हिंदुस्तान के जो है समीदान को जो है हमारा वरोसा है करका अब उसके मताबिक जो है जो है जो फैसला आया उससे जो है हम सब जो ही मुतमेन ही क्योंकि वहां पर ये खौम की जो है मंदिर का मसला भी हल हो गया फिर ये खौम का जो है मस्चित का भी मसला हल हो गया है तो जगा देरी उनों बन खुबल करकर खामुशी से रहें, पिर अलहमदोरिल्ला सारे हिंदुस्तान में हमन का माहुल रहा, अल्लाहत ताला से उसके हुवी पाक के सत्खे से दौा करता हूं, कि इसी तरीखे से हमारे मुलक हिंदुस्तान में आमनों सुपन खाइम रहे और उन लोगां को भी जो इस केस्प में जो परसों से कोशिश करका है उनका भी मैं शुक्रिया दा करता हूँ और उस कमीटी का भी उन से भी मैं इलते जा करता हूँ कि यह बात को यहीं पर खतम करे कि आगे ना जाएं मैं मौदुमाना गुजारिश करता हूँ सुनी वकबोट हिंदुस्तान को कि वो इस बात को यहीं पर खतम करें आगे ना बढ़ाएं यहीं इस से जो है हम सब मुसल्मानों की जो है अमन भलाई है और साथ में जो है हमारे इस गरीब खाने में आये हुए सबी मेहमानों चा दियो से शुक्रिया अदा करता हूँ खज़त है बुछ अजर्ट वासे आजम हज़त अलामा मौलाना खालिर्जिलानी सही पिबला स्री सरी बस्वालिंगा मौरती सामी जे और जो है हज़त रोषन खादरी आप और नवीद शाह खादरी सहीब और जो है ह हमारे समाजी कारकुन महम्मद नवाशरीफ साहिब और शेयर मैसूर के अंदर सुल्तान के महबत में बहुत से इदारे खाइम के वहीं बरसों से खिरमत करते आ रहे हाली जनाब जाहिद उल्लाग खान साहिब का भी तहिद से शुक्रियादा करता हूँ और उसके साथ में जो है हमारे दूसरे भी भूस से साथ यहां को ही बिंगलूर से अताली शाह साहिब और उनके भी शिरानी साहिब तुंगूर से और आप सब मीडिया वलंका भी यही शुक्रियादा करते हूँ फिर एक अपनी फोर्म से एक इलतिजा करता हूँ कि इतिहाद में जिंदगी है इतिहाद में जिंदगी है इखतलाफ में मौत है बराए महरबानी हर यक से जो है महबद कीजिये महबद दीजिये अस्सलाम अलेकुम रह्म अलेकुम अस्सलाम अलेकुम अंधिरों को खजा आई अई है अंधिरों को खजा आई अंधिरों को खजा आई हुई रंगे सहर पैदा हुई रंगे सहर पैदा अंधिरों को खजा आई हुई रंगे सहर पैदा हुआ हैदर अली के घर टीपू शेर नर पैदा इस शेर से अपने जजबत का इज़ार कर दिया मुझे कहने के लिए जो आपने मुखका दिया इसका भी बिदा है श्कुरूर उज़ार हूँ उचे उचे दरबारों से क्या लेना भूके नंगे बिचारों से क्या लेना उचे उचे दरबारों से क्या लेना भूके नंगे बिचारों से क्या लेना अपना खालिख अपना मालिख अफजल है यह आती जाती सरकारों से क्या लेना हमें पहले भी कर ले काते थे टिपु सल्टान शहीद रहमतुला लगी जेंती हों दे रूस हों दे और ताख ख्यामत तक भी इसके बाद भी हमारा नोज़ाओना जिते भी ही उन्हों पूरे साथ में दो कर लेगा